टेबल टेनिस में आपका पेरा एथलेट में ब्रॉंज मेडल आया तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहिए? मेरा नाम स्वानल पतेल है, पेरा टेबल टेनिस प्लेयर, पेरा ओलंपियन मेरा common with games में bronze medal आया है तो मुझे बहुत खुसी है क्लास 3-5 combine में upper category के साथ मैं खेली हूँ और मेरा bronze medal आया है तो मुझे बहुत खुसी है और opponent Australia है, England है Nigeria है वो सारे top player के साथ मैं खेली हूँ और मैं जीती हूँ तो मुझे बहुत ही खुसी हो रही है अब हवग दिखनिए है तो किस तरह का शन्ण था जब आपका medal आया मेरा medal आया तो मैं बहुत ही खुस हो गई थी और मेरे feeling है ना हमें बता नहीं सकती कि और जब हमें medal प्येरा आया गया और हमारा तीरंगा हमारा उपर गया तो हमारे जैसे रुवाटे खड़े हो गये थे ऐसे बता नहीं सकते किया फिलिंग होती है जी उस शन के बारे में आप कुछ बताना जाहेंगे अपने कोचिज आपके कोचिज नहीं आपको क्या बोला वो किस तरह की खुशी थी और कितने लोग आपके पास आया आपको कंग्राजुलेट किया कितना इंडियन सपोर्ट था उस टाइम पर हुझे जब मैडल आया तब म मेरी फैमिली मेरे हस्बंड मेरे हस्बंड है वो इंटरनेशनल प्लेयर है वो भी टेबल टैनिस के तो और मेरी फैमिली इतने खुस हो गए थी कि ना पुछ बाद मेरे घर में सारे लोग वैसे उट्सा के बारा में सब मिठाईया खा रहे थे सब को परिवार जमी को आजो और सब्सक्रीव गए लोगों को मिठाई बात रहे थे हुआ इतने ही कुछ था आपको किस ने मिठाई केला है सबसे पहले मुझे मेरे हरस्बंड ने खिला ही सबसे पहले मिठाई किसा तो कैसा मोमेंट था उसके बारे में कुछ बताएंगी बहुत ही देखो मेरे अभीर हो हो गई कि बहुत ही अच्छी मुझा जाहिब आपके एक लुब ही कुछ बताना चाहिए इस ओऊंचा यह ऑजिनोंगे पॉश्च दो कि अनने एक नेन मुझे सपวट किया हैं और हमें कभी भी निर्वस होती हूँ, कभी भी मेरा माइंड जैसे डाउन होता है तो वो मुझे ऐसे कहते नहीं कि तुम्हें बस मेडल लाना है, बस यह कह रहे हैं कि तुझे बस फोकॉस करना है और अपनी गेम खेलनी है बस मेडल आए ना आए वो अलग बात है पर तुझे अपनी गेम खेलनी है बस इसलिए मेरा मेडल आया है जो सबसे पहला इंसान था कि जब आपका मेडल आया तो कौन सबसे पहले आपके पास आया और किस ने आपको सबसे पहले कोग्राजुलेट किया आपके कोच थे या कौन थे मेरा मैडल आया तो सबसे पहले मेरी सिष्टर थी जो मेरे साथ आई है मेरी हेल्प कने के लिए वो आई थी और मेरे साब कोच में ही बैठी थी वो तो सबसे पहले मुझे वो गले लग गई वहां ही और वो मुवेंट बहुत अच्छी थी आपकी ट्रेणी के बारे में बताना चाहेंगे किस तरह की difficult training होती है इसमें, तो क्या कISHनाआ चाहेंगी आप मेरी training सुब पांच बाज़र से स्फूरू हो जाती है, मैं तीन में 7 या 8 गंटा प्रेक्टीस करती हूँ इसमें में psychology की मेरी ट्रैनिंग होती है और मेरे फीचर थेरापिस की भी होती है वीकलिफ थ्री दे और मैं सेवन या एट गंडा प्रैक्टिस करती हूं डेली स्पोर्ट्स अंपिट से जुड़ने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आपका